दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आप माने या ना माने, लेकिन ये एक कटु सत्य है कि हरियाणा में पिछले 10 सालों में कांग्रेस नेताओं ने भी भाजपा को संवारने और सत्ता में लाने में बड़ी भूमिका निभाई है। यदि ये कांग्रेस के नेता कांग्रेस को छोड़कर भाजपा में ना जाते तो शायद पिछले एक दशक में या आ, दो बार भाजपा हरियाणा में सत्तासीन नहीं होती और 2019 में जिस तरीके से हरियाणा में भाजपा 10 लोकसभा 10 की 10 लोकसभा जीतने में कामयाब हुई, उसमें भी एक बहुत बड़ा योगदान कांग्रेस नेताओं ने ही दिया। जब ये कांग्रेस जब ये कांग्रेस के टॉप के नेता कांग्रेस छोड़ भाजपा में आए तो न केवल ये सांसद विधायक बने और जो इनके हजारों समर्थक इनके साथ भाजपा में शामिल हुए, उस कारण वो भाजपा जो दो चार सीटें ही हरियाणा विधानसभा में जीता करती थी, वो सत्ता में बहुमत में आ गई। तो ये कारनामा भी हरियाणा में कांग्रेस या विपक्ष के नेताओं ने ही कर दिखाया और उस भाजपा को सत्ता में लाने का और जमाने का काम कांग्रेस के नेताओं ने ही किया। वो वो कैसे दोस्तों, हम ये वही आज आपको बताने जा रहे हैं कि ये टॉप के 10-12 नेता कौन से हैं जिनके कारण भाजपा हरियाणा में विधानसभा चुनाव जीती और लोकसभा चुनाव जीती और इन कांग्रेसी नेताओं ने जिस तरीके से कांग्रेस की पीठ में छुरा घोंपा और अपनी विरोधी पार्टी को जिताने का काम किया। हकीकत तो ये है, नेताओं के लिए टिकट और सत्ता ही सर्वोपरि हो, सर्वोपरि होती है, उनके लिए कोई पार्टी या सिद्धांत मायने नहीं रखता। तो दोस्तों, आज हम यही आपके सामने चर्चा करने जा रहे हैं कि वो कौन-कौन से नेता, मुख्य नेता रहे जिन्होंने भाजपा, कांग्रेस का दामन छोड़कर भाजपा का दामन थामा और खुद जीते और भाजपा को जिताने का काम किया और सत्ता में लाने का काम किया। दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं कांग्रेस के दो बार मुख्यमंत्री बने चौधरी भूपेंद्र सिंह के रिश्ते के भाई चचेरे फुफेरे चौधरी वीरेंद्र सिंह ने कांग्रेस छोड़ी और भाजपा में गए, या इसको यूं भी कह सकते हैं कि भाजपा खुद को मजबूत करने के लिए चौधरी वीरेंद्र सिंह को भाजपा में लाई और भाजपा में लाई नहीं बल्कि उनको केंद्र में मंत्री भी बनाया गया। इससे आगे बढ़ें तो दोस्तों, दक्षिण हरियाणा के बड़े नेता जिनके आसपास दक्षिण हरियाणा की राजनीति घूमती है, प्रभावशाली नेता हैं, राव इंद्रजीत सिंह भी कांग्रेस के टॉप के लीडरों में रहे हैं, लेकिन इन्होंने भी हवा का रुख देखकर और भाजपा आलाकमान के बुलाने पर कांग्रेस छोड़ी और भाजपा में शामिल हुए, और शामिल ही नहीं हुए, सांसद बने और केंद्र सरकार में मंत्री का पद भी उन्हें मिला, नवाजा गया। इसी तरीके से भिवानी के सांसद धर्म सिंह भी कांग्रेस के, कांग्रेस के बड़े नेता रहे हैं, बड़े राजनीतिक परिवार से उनका ताल्लुक रहा है, लेकिन 2014 में उन्होंने भी कांग्रेस का दामन छोड़ दिया, भाजपा में शामिल हुए और भाजपा के टिकट पर भिवानी महेंद्रगढ़ से चुनाव लड़कर सांसद बने और तीसरी बार सांसद बने। इस बार भी वो जीतने में कामयाब रहे। इसी तरीके से सोनीपत से रमेश कौशिक ने कांग्रेस का दामन छोड़ा छोड़ा और भाजपा में शामिल हुए और सांसद बने। करनाल के पूर्व सांसद अरविंद शर्मा भाजपा में शामिल हुए और रोहतक सीट पर उन्होंने एक मजबूत कांग्रेस उम्मीदवार यानी कांग्रेस के पूर्व सीएम चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बेटे दीपेंद्र हुड्डा को पटखनी दे दी। ये एक बड़ा चौंकाने वाला परिणाम था। हालांकि वो लगभग सात सीटों से जीते थे, तो माना जाता है कि भाई उनको जबरन भाजपा हाईकमान ने साम दाम दंड भेद से हरवाया था, लेकिन इस बार दीपेंद्र हुड्डा ने अपनी हार का बदला लिया और कई लाख से अरविंद शर्मा को हराने में कामयाब रहे। इससे आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक कांग्रेस के एक युवा हस्ताक्षर थे जो राष्ट्रीय you, youth कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे और सिरसा से लोकसभा का चुनाव लड़े 2009 में तो जीते भी, लेकिन उनकी चौधरी भूपेंद्र हुड्डा से पटरी नहीं बैठी, इसलिए वो कांग्रेस छोड़ गए। पहले टीएमसी में गए, फिर कांग्रेस में, फिर जो टीएमसी में गए, फिर आप पार्टी में गए और इन सारी पार्टियों का भ्रमण करते हुए वो अंततः भाजपा में शामिल हुए। जो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अशोक तंवर कांग्रेस के, उन्होंने सिरसा से फिर चुनाव लड़ा, लेकिन kumari selja के सामने उन्हें हार का सामना करना पड़ा। इसी तरीके से आप कह सकते हैं कि चार बार के सांसद रहे फरीदाबाद लोकसभा के सांसद अवतार भड़ाना भी कांग्रेस को अलविदा कह गए और हवा का रुख पहचानते हुए भाजपा में शामिल हो गए। और ये ही नहीं, वो उत्तर प्रदेश में जाकर राजनीति करने लगे। और यदि मैं गलती नहीं कर रहा हूं तो उत्तर प्रदेश की मीरापुर विधानसभा सीट से वो चुनाव भी जीत चुके हैं। लेकिन उसके बाद 2019 में वो फिर कांग्रेस में लौटे थे और कांग्रेस हाईकमान ने उन्हें फरीदाबाद से फिर टिकट दिया, लेकिन कृष्णपाल गुर्जर के सामने वो टिक ना सके और साढ़े, लगभग साढ़े छः लाख वोटों से उनको हार का सामना करना पड़ा। उस चुनाव में हारने के बाद वो फिर भाजपा में लौट गए और अभी पिछले दिनों, वैसे तो वो शांत बैठे थे, लेकिन पिछले दिनों उन्होंने फरीदाबाद लोकसभा सीट पर कांग्रेस के उम्मीदवार चौधरी महेंद्र प्रताप का साथ दिया, खुलकर उनके समर्थन में आए। अब उन्होंने समर्थन तो दिया, लेकिन अभी स्थिति स्पष्ट नहीं है कि वो समर्थन, उन्होंने समर्थन दिया महेंद्र प्रताप जी को या कांग्रेस में भी लौट आए हैं। विधिवत अभी ये घोषणा नहीं हुई है, कम से कम मैं नहीं जानता हूँ। इसी कड़ी में अभी हाल ही में आप कह सकते हो कि हरियाणा के पूर्व सीएम चौधरी बंसीलाल की पुत्रवधू जो विधायक और मंत्री रही हैं भिवानी से, संभवतः तावड़ू सीट से कई बार मंत्री भी बनी हरियाणा में, उनकी बेटी श्रुति चौधरी भी भिवानी महेंद्रगढ़ से दो बार सांसद जीती, सांसद रही। हाल ही में उन्होंने भाजपा का दामन थामा है और उनका आरोप भी चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर है कि उनके कारण ही उन्हें कांग्रेस को छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा है। इसके अलावा आप कह सकते हैं कि ताऊ देवीलाल के बेटे चौधरी रंजीत सिंह, जो पिछले विधानसभा चुनावों में रानिया से आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर विधायक बने थे, लेकिन उन्होंने भाजपा को समर, अपना समर्थन दिया और भाजपा ने उन्हें मंत्री पद नवाजा। लेकिन अभी हाल ही में हुए लोकसभा चुनावों में उन्होंने विधिवत रूप से भाजपा का दामन थामा और भाजपा हाईकमान ने उन्हें हिसार से लोकसभा उम्मीदवार बनाया, लेकिन वहां उन्हें हार का मुंह देखना पड़ा। इसके अलावा हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय भजन लाल जी के बेटे चौधरी कुलदीप सिंह, जो हरियाणा में अपने आप को मुख्यमंत्री का स्वाभाविक उम्मीदवार मानते रहे, लेकिन कहा जाता है कि उनकी भी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी से पटरी नहीं बैठी और हुड्डा जी ने उन्हें आगे बढ़ने नहीं दिया, इसलिए मजबूरी में चौधरी कुलदीप सिंह बिश्नोई भी कांग्रेस का दामन छोड़कर भाजपा में शामिल हो चुके हैं। तो दोस्तों, ये तो वो नाम थे जो कांग्रेस के प्रदेश स्तर के बड़े हस्ताक्षर थे, राजनीति के धाकड़ नेता रहे, और ये लोग कांग्रेस छोड़कर न केवल भाजपा में शामिल हुए बल्कि इनके आभा मंडल से या इनके प्रभाव के कारण भाजपा विधानसभा और लोकसभा चुनावों को भी जीतने में कामयाब रही। दोनों बार वो विधानसभा में, यानी दस दस साल वो विधानसभा में सत्ता में रही। 2019 में दसों सीट पर वो लोकसभा चुनावों में जीती। मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि संभवतया जो कांग्रेस छोड़कर भाजपा में नेता भाजपा में शामिल हुए, उन्होंने एक तरीके से भाजपा या मोदी लहर का फ़ायदा उठाया और उसमें वो चुनाव जीतकर सत्ता से जुड़े। और लेकिन आप ये भी कह सकते हो, क्योंकि हरियाणा में 10 साल पहले भाजपा का लगभग वजूद ना के बराबर था, जैसा मैं पहले कह चुका हूँ कि दो चार एमएलए उसके जीता करते थे, तो उसके पास तो न तो विधानसभा चुनावों में ऐसे बड़े नाम थे जिनको टिकट दे के चुनाव लड़ाया जा सके और विधा हरियाणा की सत्ता पर काबिज किया का, मतलब पर सत्ता पर कब्जा किया जा सके। उसी तरीके से उसके पास ऐसे दस उम्मीदवार भी हरियाणा में नहीं थे जो दसों की दस सीटों पर वो भाजपा को चुनाव जिता सके, यानी वो बड़े नाम भाजपा के पास नहीं थे जो हरियाणा की दसों लोकसभा चुनाव दसों सीटों को जीत सकते। तो दोस्तों, कहने का तात्पर्य ये है कि दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत रही ज़रूरत रही। कांग्रेस जनों ने मोदी लहर का फ़ायदा उठाया और भाजपा के पास धाकड़ या बड़े नाम या चुनाव जीतने वाले नेता नहीं थे, तो उन्होंने कांग्रेस के उधार के नेताओं का फ़ायदा विधानसभा चुनावों में भी उठाया और लोकसभा चुनाव में उठाया। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का मुद्दा कि कितने धाकड़ नेताओं ने कांग्रेस छोड़कर भाजपा का दामन थामा और दोनों ने और दोनों तरफ से एक दूसरे को फ़ायदा हुआ। भाजपा नेता, कांग्रेस नेता जो छोड़कर भाजपा, कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हुए, उन्हें भी फ़ायदा हुआ और भाजपा को बड़े नाम मिले जिनके नाम से वो खुद भी चुनाव जीते और भाजपा को सत्ता में लाने में उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का मुद्दा कि भाजपा हरियाणा में सत्ता में काबिज होने पर किस तरीके से कामयाब रही। देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए किसी नए मुद्दे के साथ नए एपिसोड में। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।